नमस्कार दोस्तों, welcome to hit TV. खाने की ये चीजें धीरे धीरे शरीर की हड्डियों को बना देते हैं कमजोर। हड्डियां हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है, इन्हीं पर हमारा पूरा शरीर टिका होता है। अगर ये ही कमजोर हो जाएंगे पूरा बैलेंस ही बिगड़ जाएगा। इसलिए हड्डियां की हेल्थ से कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता है। आज के समय में लोग अपनी हेल्थ का ज्यादा ध्यान नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से कई बीमारियां के शिकार हो जाते हैं। हेल्थ पर सबसे ज्यादा असर फिजिकल एक्टिविटी और आपके खाने पीने का पड़ता है। आपको लगता है कि आप जो खा रहे हैं वो काफी हेल्दी है, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है। वो चीजें धीरे धीरे आपकी सेहत को नुकसान पहुंचा रही होती है। खाने की ही कुछ ऐसी चीजें हैं जो आपकी हड्डियों को धीरे धीरे वीक कर देती है और आपको पता भी नहीं चलता है। आज हम आपको कुछ ऐसे ही फूड्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी हड्डियां बोन्स को तो कमजोर बनाता ही है, साथ ही आपको कई बीमारियों का शिकार भी बना देता है। आइए आपको इन फूड्स के बारे में बताते हैं। हड्डियां हमारे शरीर का बहुत महत्वपूर्ण अंग है, इन्हीं पर हमारा पूरा शरीर टिका होता है। अगर ये ही कमजोर हो जाएगा पूरा बैलेंस ही बिगड़ जाएगा। इसलिए हड्डियों को हेल्थ से कोई भी समझौता नहीं किया जा सकता। चाय, लोगों को चाय कॉफी पीने का बहुत शौक होता है। कुछ लोग दिन में चार से लेकर पांच कप चाय पी लेते हैं, तो कई लोगों की शुरुआत ही चाय से होती है। पर क्या आपको पता है ये चाय आपकी हड्डियों को नुकसान पहुंचाती है। चाय में कैफीन होता है जो हड्डियों को कमजोर बना देता है। ज्यादा नमक वाला खाना, खाने में ज्यादा नमक कई बीमारियों को बुलावा देता है। बीपी से लेकर कई बीमारियां ज्यादा नमक खाने की वजह से होती है। रिपोर्ट्स के माने तो ज्यादा नमक खाने की वजह से हड्डियां भी कमजोर होती है। मीठा, मीठा खाना लोगों को बहुत पसंद आता है। ज्यादा मीठा खाने की वजह से डायबिटीज होने की संभावना बढ़ जाती है। कई डायबिटिशियन ने मुताबिक ज्यादा मीठा खाने से हड्डियों को प्रोटीन और कैल्शियम कम हो सकता है। सॉफ्ट ड्रिंक्स, गर्मियों के मौसम में लोग सॉफ्ट ड्रिंक्स बहुत पीते हैं, पर क्या आपको पता है ये शरीर के लिए नुकसानदायक होते हैं। सॉफ्ट ड्रिंक्स आपकी हड्डियों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। धन्यवाद।